नमस्कार, मैं अनुष्का, Bihari news में आपका स्वागत है। आज शाम तक की खबरों को जानने से पहले एक नजर डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर। Bihar के कई अंगीभूत कॉलेजों में होगी प्रधानाचार्यों की नियुक्ति। अब e-office से जुड़ेगा Matric-Inter के लाखों विद्यार्थियों का डाटा। 28 अप्रैल से होगा 18 वर्ष से ऊपर वालों के वैक्सीनेशन के लिए रजिस्ट्रेशन। Bihar पहुंची 130 मीट्रिक टन ऑक्सीजन की खेप। देश भर में डरा रहे हैं कोरोना के बढ़ते आंकड़े। तो चलिए अब जानते हैं खबरें विस्तार से। Bihar के कई अंगीभूत कॉलेजों में होगी प्रधानाचार्यों की नियुक्ति। राज्य के पारंपरिक विश्वविद्यालयों से जुड़े अंगीभूत महाविद्यालयों में प्रधानाध्यापकों के खाली पड़े पदों पर बहाली की प्रक्रिया जल्द ही शुरू होने वाली है। इसके तहत पारंपरिक विश्वविद्यालयों के अंतर्गत करीब 260 अंगीभूत महाविद्यालय हैं। जानकारी के मुताबिक इनमें से करीब नब्बे में से नियमित प्रधानाध्यापक कार्यरत हैं, मगर करीब एक सौ सत्तर कॉलेजों में प्रधानाध्यापकों के पद खाली पड़े हैं, जहाँ प्रभारी प्रधानाध्यापक नियुक्त है। इनमें से Patna विश्वविद्यालय समेत पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय, मगध विश्वविद्यालय बोधगया, वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय आरा, एलएनएमयू दरभंगा, कामेश्वर सिंह संस्कृत विश्वविद्यालय दरभंगा, बीएन मंडल विश्वविद्यालय मधेपुरा, जयप्रकाश विश्वविद्यालय छपरा, बीआरए Bihar विश्वविद्यालय मुजफ्फरपुर, तिलकामांझी विश्वविद्यालय भागलपुर, मुंगेर विश्वविद्यालय मुंगेर और पूर्णिया विश्वविद्यालय पूर्णिया शामिल हैं। आपको बताते चलें कि Bihar राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग अधिनियम 2017 के प्रावधानों में संशोधन करते हुए अब अंगीभूत महाविद्यालयों के प्रधानाध्यापकों की नियुक्ति का अधिकार सिर्फ और सिर्फ Bihar राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग को ही है। अब e-office से जुड़ेगा Matric-Inter के लाखों विद्यार्थियों का डाटा। Bihar बोर्ड के मैट्रिक और इंटर के 30 लाख विद्यार्थियों का डाटा पूरी तरह से सुरक्षित रहेगा, क्योंकि बोर्ड द्वारा सभी विद्यार्थियों के डाटा को e-office से जोड़ा जा रहा है। इसके तहत विद्यार्थियों का सारा काम स्कूल से ही हो पाएगा। e-office में सूबे के सभी स्कूलों को जोड़ा गया है। इससे नौवीं से बारहवीं तक के रजिस्ट्रेशन से लेकर परीक्षा फॉर्म तक e-office के माध्यम से ही भराए जाएंगे। अभी तक Bihar बोर्ड द्वारा स्कूलों के पास हर काम डीईओ कार्यालय के माध्यम से किया जाता था। इसमें लगभग एक सप्ताह से पंद्रह दिन तक लग जाते थे, लेकिन अब यह काम आसान हो जाएगा। अब सप्ताह भर का काम एक दिन में ही किया जा सकेगा। इसकी मदद से स्कूल, डीईओ और Bihar बोर्ड के सभी काम पेपरलेस होंगे। वहीं छात्रों के नाम, अभिभावकों के नाम, जन्मतिथि आदि में सुधार स्कूल स्तर पर ही किया जा सकेगा। इसके साथ ही रजिस्ट्रेशन और परीक्षा फॉर्म अब छात्रों के सामने स्कूल द्वारा ही भरा जाएगा। इससे गलतियां भी कम होंगी। वहीं छात्रों को भी साइबर कैफे के चक्कर लगाने नहीं पड़ेंगे। बाहर से आने वाले यात्रियों की Railway रख रही है कड़ी निगरानी। देश भर में संक्रमण के कई मामले आने के बाद कई राज्यों में लॉकडाउन जैसी स्थिति बन चुकी है। देश भर में संक्रमण के कई मामले आने के बाद कई राज्यों में लॉकडाउन जैसी स्थिति बन चुकी है और वहां से Bihar के रहने वाले यात्रियों को वापस लौटना भी जारी है। हर रोज बड़ी संख्या में यात्री दिन रात पहुंच रहे हैं। इस क्रम में Patna जंक्शन पर आने वाले यात्रियों की सुरक्षा व्यवस्था की जिम्मेवारी आरपीएफ।
और जीआरपी को सौंपी गई है। जो यात्री Patna जंक्शन पर आ रहे हैं उनको मास्क पहनकर ही Railway परिसर में आने को लेकर जागरूक किया जा रहा है। वहीं इस दौरान बिना मास्क पहने यात्री से पाँच सौ रुपये जुर्माना भी वसूला जा रहा है। Patna जंक्शन में बाहर से आने वाले प्रवासियों के लिए गेट नंबर तीन के पास राज्य स्वास्थ्य समिति के द्वारा आठ जांच केंद्र बनाए गए हैं। सभी केंद्रों पर जिला स्वास्थ्य समिति के कर्मी जांच करते हैं। इतना ही नहीं, सुबह और रात दोनों समय जांच की प्रक्रिया जारी है। Bihar पहुंची 130 मीट्रिक टन ऑक्सीजन की खेप। Bihar पहुंची 130 मीट्रिक टन ऑक्सीजन की खेप। राज्य में ऑक्सीजन की कमी के बीच अच्छी खबर है, बीते दो दिनों में 130 मीट्रिक टन लिक्विड ऑक्सीजन की आपूर्ति की गई है। शुक्रवार को पांच टैंकर से 60 मीट्रिक टन और शनिवार को सात टैंकर से 70 मीट्रिक टन ऑक्सीजन की आपूर्ति की गई है। बीते दिन ही केंद्र सरकार ने Bihar के लिए एक सौ चौरानवे मीट्रिक टन ऑक्सीजन की प्रतिदिन आपूर्ति करने का निर्णय लिया था। वहीं स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय ने शनिवार को बताया कि केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान से बातचीत के बाद केंद्र ने राज्य को चार टैंकर भी देने का निर्णय लिया है। फिलहाल राज्य में अभी 10 टैंकर है जिनके माध्यम से ऑक्सीजन की आपूर्ति की जा रही है। राज्य में दूसरे राज्यों से सड़क मार्ग से ही लिक्विड ऑक्सीजन की आपूर्ति की जा रही है। इसके साथ ही स्वास्थ्य विभाग द्वारा राज्य के अपने 14 प्लांटों से ऑक्सीजन कमी की भरपाई की जा रही है। कोरोना नियमों के उल्लंघन करने पर पूर्व विधायक समेत 200 पर हुआ केस दर्ज। Bihar में वैशाली जिले के लालगंज स्थित खजाहाचक गांव में कोरोना गाइडलाइंस का खुलेआम उल्लंघन करने के मामले में पूर्व एमएलए बाहुबली नेता मुन्ना शुक्ला, भोजपुरी अभिनेत्री अक्षरा सिंह समेत 200 लोगों पर प्राथमिकी दर्ज की गई है। दरअसल पूर्व विधायक की ओर से अपने भाई मानमर्दन शुक्ला, जो कि मुजफ्फरपुर नगर निगम के डिप्टी मेयर भी हैं, उनके बेटे के जनेऊ को लेकर आवास गाँव खजाहाचक में ही कार्यक्रम का आयोजन किया गया था, जिसमें भोजपुरी की फेमस एक्ट्रेस अक्षरा सिंह भी शामिल हुई थी। यही नहीं, कार्यक्रम में उनके बॉडीगार्ड द्वारा कार्बाइन से फायरिंग भी की गई थी, जिसका एक वीडियो भी शनिवार को सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है। कार्यक्रम में रात के समय नाच गाने और पार्टी का आयोजन हुआ था और इस दौरान पूरे कार्यक्रम में मुख्यमंत्री Nitish kumar की ओर से लागू नाइट curfew और सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों की जमकर अवहेलना हुई, जिसके बाद पुलिस ने इस मामले में संज्ञान लिया है। गौरतलब है कि इस भय के माहौल में भी खुद सरकार से जुड़े लोग ही सरकार के नियमों की धज्जियां उड़ा रहे हैं। software के माध्यम से सरकार देगी खाली पड़े कोविड बेडों की जानकारी। Bihar में कोविड इलाज को लेकर निजी और सरकारी अस्पताल में खाली पड़े बेड की जानकारी जल्द ही लोगों के लिए उपलब्ध होगी।
और वहाँ से बाहर।
इसके लिए स्वास्थ्य विभाग की ओर से एक software अपडेट करने का काम चल रहा है, जिसे अगले दो से तीन दिनों में अपडेट कर पब्लिक डोमेन में डाल दिया जाएगा। इस software से आम लोगों को राज्य के निजी और सरकारी अस्पतालों में बेड की जानकारी मिलेगी। इसके तहत किस अस्पताल में कितने बेड हैं, ऑक्सीजन युक्त कितने बेड हैं और आईसीयू की सुविधा कितने बेड पर है, इन बातों की जानकारी उस software के माध्यम से आम लोगों को उपलब्ध कराई जाएगी। इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग में बैठकें भी हुई हैं, जिसमें अधिकारियों को आज शाम तक software तैयार कर देने का निर्देश दिया गया है। इसके तहत बेडों की उपलब्धता की जानकारी स्वास्थ्य विभाग से दिन में दो बार अपडेट की जाएगी। वहीं अस्पतालों का नंबर भी उपलब्ध करा दिया जाएगा ताकि आम लोग सीधे संपर्क कर बेड की जानकारी अस्पताल से ही प्राप्त कर सके।
राजधानी Patna के ESIC Hospital में सेना संभाल रही है इलाज की जिम्मेदारी। Patna के नजदीक Bihta के Sikanderpur स्थित ESIC Hospital and Medical College के Kovid अस्पताल का जिम्मा बीते दिन शनिवार से Army Medical Corp ने संभाल लिया है। इसके तहत शनिवार को Army के 11 चिकित्सकों सहित 25 पैरामेडिकल स्टाफ ने योगदान दिया। वहीं अस्पताल में पहले से मौजूद 50 बेड को बढ़ाने के बारे में Army Medical Corp की टीम व अधिकारियों के साथ बैठक हुई। इसी के साथ ESIC Hospital में ड्यूटी कर रहे आईजीआईएमएस के छह डॉक्टरों को भी सोमवार से लौटने को कह दिया गया है। हालांकि Army अफसरों का यह भी कहना है कि इस अस्पताल में राज्य सरकार और ESIC के मेडिकल स्टाफ भी सेवा देते रहे। फिलहाल Army के ग्यारह चिकित्सक व पच्चीस पैरामेडिकल स्टाफ अस्पताल में पहुंच चुके हैं। अस्पताल में उपलब्ध 50 बेड को सुचारू रूप से चलाया जाएगा। जल्द इसे 200 बेड में भी किया जाएगा। Bettiah में जल्द लगेगा Oxygen plant. Bihar के पश्चिमी चंपारण में संक्रमित मरीजों को ऑक्सीजन की किल्लत नहीं हो, इसके लिए Oxygen plant स्थापित किए जा रहे हैं। जल्द ही गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अस्पताल Bettiah में Oxygen plant लग जाएगा, जिससे प्लांट लगते ही पश्चिमी चंपारण जिला न सिर्फ ऑक्सीजन के मामले में स्वयं आत्मनिर्भर हो जाएगा, बल्कि अन्य जिलों को भी आपूर्ति करने में सक्षम होगा। ये बातें Bihar के उप मुख्यमंत्री रेणु देवी ने शनिवार को सर्किट हाउस में डीएम कुंदन कुमार समेत स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक में कही है। बैठक में जिले में कोरोना संक्रमण की बढ़ती रफ्तार को रोकने के लिए की गई प्रशासनिक तैयारियों की जानकारी भी ली गई। इसके साथ ही अधिकारियों को स्पष्ट रूप से निर्देश दिया गया कि कोरोना संक्रमितों के उपचार में किसी तरह की कोताही एवं लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इस दौरान डीएम ने बताया कि पश्चिमी चंपारण में फिलहाल ऑक्सीजन की कोई किल्लत नहीं है। Bihar के स्टेशनों से चलेंगी समर स्पेशल ट्रेनें। पूर्व मध्य रेल ने यात्रियों की सुविधा के लिए Bihar के अलग अलग स्टेशनों से समर स्पेशल ट्रेन चलाने का फैसला किया है। इसके तहत एर्नाकुलम Patna एर्नाकुलम साप्ताहिक सुपरफास्ट स्पेशल ट्रेन Patna से प्रत्येक मंगलवार को 27 अप्रैल से खुलेगी। उधर समस्तीपुर से दानापुर के रास्ते यशवंतपुर तक चलाई जाने वाली गाड़ी संख्या जीरो छः पाँच सात नौ जीरो छः पाँच आठ जीरो समस्तीपुर से 26 अप्रैल को एक ट्रिप चलेगी। वहीं पहले यह ट्रेन दो महीने तक चलाई जानी थी। इसके साथ ही पूर्व मध्य रेल ने पुणे से पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन, सासाराम जंक्शन, गया किउल, जमालपुर के रास्ते भागलपुर तक स्पेशल ट्रेन को परिचालन करने की घोषणा की है। यह ट्रेन भागलपुर से 25 अप्रैल से रविवार को खुलेगी। वहीं ट्रेन पूरी तरीके से आरक्षित होगी और यात्रियों को इसमें स्पेशल भाड़ा भी देना होगा। इसके साथ ही दरभंगा से दिल्ली के बीच एक तरफा समर स्पेशल 26 अप्रैल, वहीं नई दिल्ली से सीतामढ़ी के बीच 26 अप्रैल को एक तरफा नई Delhi Sitamarhi summer special express चलाई जाएंगी। 28 अप्रैल से होगा 18 वर्ष से ऊपर वालों के वैक्सीनेशन के लिए रजिस्ट्रेशन। Bihar में 18 से 44 साल के सभी लोगों के लिए 1 मई से टीकाकरण अभियान शुरू होना है, जिसके लिए 28 अप्रैल से निबंधन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। इसकी जानकारी राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक निदेशक मनोज कुमार ने बीते दिन ऑनलाइन प्रेस कॉन्फ्रेंस में दी है। इसके साथ ही ये भी बताया गया है कि पहले से रजिस्ट्रेशन करवाए बिना 18 से अधिक उम्र वाले कोरोना टीका नहीं ले सकेंगे। इसके साथ ही वैक्सीन देने के लिए सरकार 18 से 44 साल के व्यक्तियों के बीच श्रेणी बनाने पर भी विचार कर रही है। इसको लेकर उच्च स्तरीय बैठक की जाएगी। इसके साथ ही राज्य सरकार अपनी जरूरतों को देखते हुए सीरम इंस्टीट्यूट से कोविशील्ड टीका खरीदने का भी निर्णय लिया है। इसके अनुसार लोगों को कोविशील्ड वैक्सीन देने के ही कयास दिख रहे हैं। प्राइवेट अस्पतालों की मनमर्जी को लेकर Patna डीएम हुए सख्त। प्राइवेट अस्पतालों की मनमर्जी को लेकर Patna डीएम हुए सख्त। राजधानी Patna के कुछ निजी अस्पताल वहां भर्ती मरीजों से निर्धारित इलाज शुल्क से ज्यादा की वसूली कर रहे हैं। मरीज के परिजन को नकद भुगतान के लिए दबाव बनाया जा रहा है। वहीं दवा और ऑक्सीजन का अभाव बताकर डिस्चार्ज करने की धमकी भी दी जा रही है। तो वहीं कुछ अस्पतालों में प्रशासन द्वारा सहयोग नहीं किए जाने के कारण कोरोना मरीज को भर्ती करने या फिर ठीक होने की गारंटी नहीं जैसे पोस्टर भी चिपकाए गए हैं। इसे लेकर Patna के जिलाधिकारी ने अब सख्त रवैया अपनाने का आदेश जारी किया है। जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर ने कहा कि निजी अस्पतालों द्वारा ऐसा करने से मरीजों के परिजनों को आर्थिक, मानसिक और भावनात्मक क्षति पहुंच रही है। इस तरह का व्यवहार स्वीकार नहीं किया जाएगा। उन्होंने कहा कि जिला प्रशासन 24 घंटे ऑक्सीजन की आपूर्ति करा रहा है। इसके साथ ही जिलाधिकारी ने जांच टीम के सदस्यों को निर्देश दिया है कि मरीज के स्वजनों का बयान दर्ज करें, जिसके बाद रिपोर्ट के आधार पर महामारी अधिनियम की धारा के तहत कठोर कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी। भोजपुरी के मशहूर गायक हारे कोरोना से जिंदगी की जंग। राज्य में भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में कोरोना का ग्रहण लग गया है। सप्ताह भर पहले ही भोजपुरी इंडस्ट्री के सिंगर श्याम देहाती की मौत की खबर सुनकर इंडस्ट्री के लोग स्तब्ध थे। वहीं अब कोरोना ने एक और भोजपुरी सिंगर की जान ले ली है। रोहतास जिले के रहने वाले भोजपुरी के मशहूर गायक अजय पांडे की कोरोना से मौत हो गई। वहीं कुछ ही दिन पहले कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे। उनका इलाज सासाराम सदर अस्पताल में ही चल रहा था, जहाँ उन्होंने अंतिम सांस ली। अजय पांडे की मौत की खबर के बाद पूरे इलाके में शोक की लहर फैल गई है। उन्होंने अपने मधुर गीतों के माध्यम से कई भोजपुरी फिल्मों को हिट गाना दिया है। साथ ही उन्होंने कई एल्बम में गाना भी गाया है। उनका अपने समय का सबसे मशहूर गाना शीशा चमकावे लू तू छत के ऊपर से रहा है, जिसके आज भी भोजपुरी प्रेमियों के बीच काफी लोकप्रियता है। औरंगाबाद में बंद पड़े ऑक्सीजन प्लांट के शुरू होने से हो रही है मदद। कोरोना काल में ऑक्सीजन की घोर किल्लत के बीच एक अच्छी खबर आई है। औरंगाबाद जिले के बारून प्रखंड के सिंदुरिया में बंद ऑक्सीजन प्लांट को शुक्रवार से चालू किया गया। इसके तहत अब इस प्लांट से मेडिकल उपयोग के लिए ऑक्सीजन सिलेंडर भरे जाएंगे। इस क्रम में प्लांट को मेडिकल ऑक्सीजन के लिए Patna से लाइसेंस भी मिल चुका है, जिसमें नौ सौ ऑक्सीजन सिलेंडर आपूर्ति करने की क्षमता है। इससे औरंगाबाद सहित आसपास के जिलों में अब ऑक्सीजन की कमी नहीं रहेगी। इस क्रम में एसडीएम ने बताया कि प्लांट की निगरानी के लिए दंडाधिकारी के साथ पुलिस बल की प्रतिनियुक्ति की गई है। इसके साथ ही संचालक को साफ साफ निर्देश भी दिया गया है कि बिना डीएम के निर्देश के एक भी सिलेंडर की आपूर्ति नहीं करनी है। धोनी के फैन ने स्केच बनाकर जीत लिया सबका दिल। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले चुके एमएस धोनी इस समय आईपीएल में चेन्नई सुपर किंग्स में कप्तानी कर रहे हैं। एमएस धोनी के चाहने वाले न सिर्फ भारत बल्कि विदेशों में भी उनके लाखों फैंस हैं। कई फैंस अपनी कलाकारी के माध्यम से सबका ध्यान अपनी ओर खींच लेते हैं। ऐसे ही एक फैन ने ट्विटर पर अपनी कलाकारी के माध्यम से सीएसके टीम को आईपीएल के लिए शुभकामनाएं भेजी हैं, जिसने सोशल मीडिया पर सबका ध्यान खींच लिया है।
खुद को चेन्नई सुपर किंग्स का फैन बताने वाले एक ट्विटर यूजर ने एम एस धोनी और उनके परिवार का स्केच शेयर किया है और लिखा कि मैं शुरुआत से ही सीएसके का फैन रहा हूं, इसलिए मैं अक्सर टीम से जुड़े स्केच बनाकर शेयर करता हूं। इसके साथ ही यूजर ने चेन्नई सुपर किंग्स टीम को आयोजन में अच्छा करने को लेकर शुभकामनाएं भी दी हैं। देश भर में डरा रहे हैं कोरोना के बढ़ते आंकड़े। देश भर में हर रोज कोरोना के आंकड़े अपना पिछला रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं। इस क्रम में पिछले 24 घंटे में एक दिन में कोविड 19 के रिकॉर्ड तीन लाख उनचास हजार छह सौ इक्यानवे नए मामले आने के साथ ही संक्रमण के मामले बढ़कर एक करोड़ उनहत्तर लाख साठ हजार एक सौ बहत्तर पर पहुंच गए हैं, जबकि एक्टिव मरीजों की संख्या भी 26 लाख के पार चली गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के रविवार को सुबह आठ बजे तक जारी आंकड़ों के अनुसार संक्रमण के कारण दो हजार सात सौ सड़सठ लोगों की मौत हो चुकी है, जिसके बाद मृतकों की संख्या भी एक लाख बिरानवे हजार तीन सौ ग्यारह पर पहुंच गई है। वहीं देश में अभी उपचाराधीन मरीजों की संख्या छब्बीस लाख बिरासी हजार सात सौ इक्यावन हो गई है, जो कि संक्रमण के कुल मामलों का पंद्रह दशमलव आठ दो प्रतिशत है, जबकि कोविड नाइन्टीन से स्वस्थ होने वाले लोगों की रिकवरी रेट भी गिरकर तिरासी दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत रह गई है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपके अनुसार आज शाम साढ़े सात बजे आईपीएल में खेले जाने वाले मैच में सनराइजर्स हैदराबाद और दिल्ली कैपिटल्स में से किस टीम का पलड़ा भारी है? आप अपने जवाब हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और Bihar से जुड़े खबरों से अपडेटेड रहने के लिए जुड़े रहें Bihari news के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।